Hello aspirant, welcome to all of you on crack now. Crack now पे मैं जय सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं। बच्चों, हमारे इस प्रोग्राम में बेसिकली हम BPSC mains answer writing series पर काम कर रहे हैं, जिसमें हम आपके लिए एक नया क्वेश्चन लेके आते हैं हर दिन और आपको उसका आउटलाइन बताते हैं कि किस प्रकार से आप अपने उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हो। इसमें आपकी सहभागिता बढ़ी है, आप भी हमारे इस परिवार का हिस्सा बनकर हमारे परिवार को बढ़ा रहे हो। तो यह काम आप लगातार प्रतिदिन करते रहिए ताकि हमारा परिवार और विस्तृत हो सके और हम जो बच्चे नीडी हैं उन तक पहुंच अपनी बनाकर उनके लाइफ में कुछ बदलाव ला सकें। तो सबसे पहले इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, ताकि उन तक यह वीडियो पहुंच पाए जो इसके ज़्यादा आगंतुक हैं, ज़्यादा जिसको नीड है। तो आइए देखते हैं आज का क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन के आउटलाइन को देखेंगे। जनरली एक थ्रो जो एक चीज़ें होती हैं, हम थ्रोली उसको देखेंगे कि क्या पॉइंट हो सकते हैं उस संदर्भित क्वेश्चन के लिए। तो क्वेश्चन क्या है हमारा, देखते हैं। क्वेश्चन आपका है कि discuss the challenges and opportunities of promoting tourism as a driver of economic growth in Bihar. Bihar में, जस्ट मिनट, बिहार में आर्थिक विकास के चालक के रूप में पर्यटन को बढ़ावा देने की चुनौतियों और अवसरों पर चर्चा करो। आपको बात बतानी है किस पे, जो आर्थिक विकास के चालक हैं पर्यटन के रूप में, कहाँ पे, बिहार के संदर्भ में, और वहां पर चुनौतियां क्या हैं और अवसर क्या हैं, उस पर हमें चर्चा करनी है। तो जैसे आप देखो कि आज के समय में, वर्तमान समय में राज्य सरकार, केंद्र सरकार जो टूरिज्म है उसको काफ़ी प्रमोट कर रही है, जिसमें जो एक आकर्षक स्थान को डेवलप करना, जो भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, सांस्कृतिक पर्यटन स्थल हैं, या फिर उसे आर्टिफिशियल तरीके से डेवलप करके उसमें लोगों को आकर्षित करना, ताकि जो धन की एक अर्थव्यवस्था है वह भी सुदृढ़ हो सके और टूरिज्म जो है वह लोगों के मनोरंजन, उत्साह और उनके जो वेकेशन टाइम होता है उसमें वह उस क्षेत्र के संदर्भ में, उस राज्य के संदर्भ में, उस देश के संदर्भ में अपने जो रिसर्च हैं, जानकारी इकट्ठा कर सके। तो एक बहुत बड़ा मनोरम दृश्य क्रिएट करता है आपका पर्यटन, जिससे लोग जो दुनिया का सबसे बड़ा सर्विस सेक्टर के रूप में हम दम भर सकते हैं कि पर्यटन जो है वह काफ़ी पोटेंशियल रखता है इकोनॉमी को ग्रोथ करने में। तो इस रूप में इसकी भूमिका काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाती है। अब हमें वही चीज़ हमें बिहार के संदर्भ में देखना है कि बिहार में विकास के चालक के रूप में पर्यटन को बढ़ावा देने वाले चुनौती क्या है और विकास के अवसर क्या क्या हैं। तो अगर चुनौतियां हम देखें तो किसी भी जो क्षेत्र होता है वहाँ पे चुनौतियां किस बात की होती हैं। आप चार पांच पॉइंट अपने पास रखो, जिसमें बुनियादी ढांचा हो गया आपका, जिसमें फंड के निवेश जो होते हैं, निवेश की कमी होती है। दूर दराज इलाकों में सड़कें, हवाई जहाज या फिर हवाई अड्डों की जो असुविधा है, चूँकि जो पर्यटन क्षेत्र होता है वह सिर्फ क्षेत्रीय लोगों के लिए नहीं होता, वह आपके राष्ट्र के लिए होता है, अंतर्राष्ट्रीय पर्यटकों के लिए भी होता है। तो हवाई जहाज, हवाई अड्डे की सुविधा जो है, सड़कों की सुविधा और जो है जो सीमित जो बुनियादी सीमित बुनियादी ढांचा है उसके वजह से यहाँ पर चुनौतियाँ होती हैं और यह पर्यटन का जो क्षेत्र है वह डेवलप नहीं हो पाता। इसके अलावा विपणन और मार्केटिंग जो है वह उस रूप में नहीं हो पाता। कई बार होता है कि आपके लोकल प्लेस में देखने के लिए काफ़ी सारी चीज़ें हैं, लेकिन उसके लिए ब्रांडिंग एंड प्रमोशन नहीं किया जाता संदर्भित अथॉरिटी द्वारा, संदर्भित राज्य सरकार द्वारा। तो ये बिहार के संदर्भ में ये भी देखने को मिला है कि वहाँ पर प्रॉपर जो उनका पर्यटन स्थल है, पर्यटन आकर्षित करने वाली जो जगह है, उसकी ब्रांडिंग एंड प्रमोशन ना कर पाना, यह भी एक चुनौती देखने को मिलती है। इसके अलावा सुरक्षा संबंधी चिंताएं, आप इसको भी मेंशन कर सकते हो कि कोई भी अगर इंटरनेशनल टूरिस्ट जाएगा या फिर क्षेत्रीय टूरिस्ट जाएगा तो जो जीव जंतु उसको हानि ना पहुंचाए, वहाँ के जो एक जो अराजक तत्व हैं वह उनको परेशान ना करे, क्योंकि कई बार देखने को मिलता है कि विदेशी टूरिस्ट जो है वह इसका शिकार होते हैं और उनके साथ अभद्रता और अश्लील व्यवहार किया जाता है। तो सुरक्षा संबंधी चिंताएं हैं, यह भी एक चुनौती प्रस्तुत करती हैं आपके टूरिज्म सेक्टर में, खास करके टूरिज्म के डेवलपमेंट को लेकर। इसके अलावा विविध जो पेशकश योजनाएं हैं, जैसे किसी एक क्षेत्र पर ज़्यादा फोकस हो जाना, तो जो दूसरे क्षेत्र हैं वहाँ पर विकास और टूरिज्म डेवलप हो सकता था, वह कहीं ना कहीं पीछे छूट जाता है। तो उसके डेवलपमेंट को लेकर क्या कार्य किए जा सकते हैं, एक क्षेत्र को फोकस ना करके सभी को समाहित रूप से, समावेशी रूप से डेवलप करना जो होता है वह टूरिज्म को बढ़ावा दे सकता है। फिर इसमें जो कौशल और प्रशिक्षण होता है, विभिन्न रूप से अगर हम देखें तो कौशल और प्रशिक्षण की भी आवश्यकता होती है, जिसमें गाइडर होता है, गाइडिंग का काम करता है। जो विदेशी टूरिस्ट आते हैं उनको उस संदर्भित क्षेत्र की जो कल्चर है, जो उसकी विशेषता है, उसको बताने को लेकर। इसके अलावा आतिथ्य सत्कार को लेकर हमारे यहाँ पे जो एक कंसेप्ट है उसको लेकर ट्रेनिंग की व्यवस्था होनी चाहिए, और यह नहीं है, इसी वजह से यहाँ पर चुनौतियाँ ज़्यादा देखने को मिलती हैं। तो ये सारी चुनौतियाँ आप इसको मेंशन कर सकते हो। इसके अलावा आप और भी जो आपको चीज़ें याद आती हैं, रिकॉल करते हो, आप पढ़े हुए हो, उसको भी मेंशन कर सकते हो। तो ये 4 से 5 पॉइंट जो हैं वह आप टूरिज्म के क्षेत्र में चुनौतियाँ क्या हैं, खास करके बिहार के लिए, तो आप इसे मेंशन कर सकते हो। अब अवसर हमें देखना है, क्योंकि अब हमने चुनौतियाँ तो देख लिया, अब अवसर देखना है।
अवसर अगर हम देखें तो सांस्कृतिक और एक ऐतिहासिक विरासत को प्रस्तुत करता है आपका बिहार, जिसमें आप देखोगे नालंदा विश्वविद्यालय और इसके साथ ही जो है विक्रमशिला विश्वविद्यालय, प्राचीन मंदिर वहाँ पर काफ़ी उपस्थित हैं, तो पुरातात्विक स्थल भी वहाँ पर काफ़ी पाए जाते हैं। तो यह एक जो ऐतिहासिक महत्व है उसको हम डेवलप करके, उसको संजो कर, उसको अच्छे रूप में प्रस्तुत करके वहाँ का टूरिज्म जो है वह बढ़ा सकते हैं, वहाँ पे एक अवसर क्रिएट कर सकते हैं टूरिज्म और अर्थव्यवस्था के सुदृढ़ता के क्षेत्र में। इसी रूप में अगर हम देखें तो धार्मिक पर्यटन है, जो कि धार्मिक कनेक्टिविटी जो होता है उससे लोगों को टूरिज्म सेक्टर से जोड़कर अट्रैक्ट करना काफ़ी आसान होता है और लोग इसमें बढ़ चढ़कर उस उस पर्यटन का हिस्सा भी बनते हैं। तो पर्यटन क्षेत्र जैसे बोध गया हो गया, यहाँ पर पटना साहिब हो गया आपके बिहार में, वैशाली हो गया जो जैन धर्म और सिख धर्म और ये सब जो पर्यटन स्थल हैं उनके विकास को अगर हम प्रमोट करें, उनके लिए करें, तो यह चीज़ें इस रूप में डेवलप हो पाएंगी और वहाँ का जो पर्यटन स्थल है वह काफ़ी सुदृढ़ हो पाएगा, विकसित हो पाएगा। इस रूप में इको टूरिज्म भी हो गया, विभिन्न wild life sanctuaries, national park और जो सेक्रेड प्लेसेस होती हैं जो नेचर से कनेक्टिव कनेक्टिविटी रखती हैं उनको भी डेवलप करके हम इको टूरिज्म के रूप में बढ़ावा दे सकते हैं। इसके अलावा सांस्कृतिक उत्सव और कार्यक्रम होते हैं जिसमें जो सोनपुर का जैसे पशु मेला हो गया और पारंपरिक कला और शिल्प के माध्यम से उनको बढ़ावा देकर, उनको प्रमोट करके हम उस पर्यटन क्षेत्र को के लिए एक अवसर उपस्थित कर सकते हैं। और इसके अलावा ग्रामीण पर्यटन जो है, ग्रामीण पर्यटन आप देखेंगे कि ग्रामीण क्षेत्र में भी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो प्रस्तुत करने लायक हैं, तो उसका विकास करके और निवेश के विभिन्न अवसर क्रिएट करके हम जो टूरिज्म है बिहार में उसके लिए अवसर पैदा कर सकते हैं। तो यह हमारा पॉइंट था अवसर को लेकर। अब पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए रणनीतियाँ क्या-क्या हो सकती हैं, तो रणनीतियाँ आपकी यही हो, होनी चाहिए कि टूरिज्म के लिए ब्रांडिंग एंड प्रमोशन जो वर्तमान विधि है, आप टेलीविज़न का सहारा लीजिए, इंटरनेट का सहारा लीजिए, सोशल मीडिया का सहारा लीजिए, तो ब्रांडिंग एंड प्रमोशन करना सबसे बड़ी ज़रूरी है। और इसके साथ साथ जो बुनियादी ढांचे हैं उनका विकास करना आवश्यक है। इसमें इसके माध्यम से आप जो है इस लोगों से जुड़ सकते हैं और जो पर्यटन है उसको बढ़ावा दे सकते हैं, मार्केटिंग एंड प्रमोशन कर सकते हैं, लोगों में कैपेसिटी बिल्डिंग करके, capacity building in the sense कि लोगों को ट्रेनिंग और कौशल देकर, लोगों से जोड़कर, जो कम्युनिटी गाइडलाइन होती है, कम्युनिटी एक सामुदायिक व्यवहार होता है, उसको बढ़ावा देकर और साथ में सुरक्षा संबंधित जो नीतियां हैं उसको डेवलप करके, ताकि वहां पर कोई विदेशी पर्यटक जाए तो उसे नुकसान ना हो। तो ये सारी चीज़ें आपके कनेक्टिविटी के रूप में हो सकती हैं और आप पर्यटन को बढ़ावा देते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जिसको आप जो है अपने आंसर में समाहित कर सकते हैं।
निष्कर्ष के रूप में आप इसकी चुनौतियों में जो है फंडिंग की कमी है, सुरक्षा का स्तर कम है, कनेक्टिविटी नहीं है, इसको बेहतर करते हुए आप आगे बढ़ सकते हैं और इसी को सुधार के रूप में जो वे फॉरवर्ड है उसको आप लिखेंगे। तो आप अपने शब्दों में अपने आंसर को लिखिए। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया जाएगा जिसमें आप अपने आंसर को सबमिट कर सकते हैं। विद इन 72 आवर्स हम आपको आपका आंसर देंगे, रिव्यू देंगे। तो आप हमसे कनेक्ट रहिए और अपने आंसर को हमारे पास सबमिट कीजिए ताकि आपका लेवल क्या है, आप अपनी तैयारी को किस रूप में देख रहे हैं वह आप उससे जो है समझ सकें। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपनी इस वीडियो को शेयर कीजिए। मिलते हैं कल नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, व्यस्त रहिए। Thank you, thank you so much.